मैं जानना चाहती हूँ कि लिंग भहरवी देवी के चर्णों में महिशासुर के रूप का क्या महत्व है? इसका मतलब है एक स्त्री ने एक पुरुष को मार दिया महिशासुर पहले एक आदमी है हम उनके बारे में जादा नहीं जानते लेकिन परंपरा में उनकी बहुत बुराई की गई है तो माना जाता है कि वे बुरे हैं और देवी ने उन्हें मार दिया और उनका वाहन बिचारा शायद घोड़े का खर्च नहीं उठा सकता था तो उसने एक भैंस रखी थी और ना सिर्फ उसे बलकि उसकी भैंस को भी मार दिया गया भैंस लड़ सकती है तो अतीत में कुछ लोग भैंसों की सवारी करते थे क्योंकि लड़ाई में भैंस घोड़े से काफी अच्छी होती है घोड़े का कदूंचा होता है बस यही फाइदा है अगर आप एक अच्छे योद्धा हैं तो लेकिन भैंस अगर उन्हें अच्छी ट्रेनिंग दी जाए और अच्छा खाना दिया जाए तो वो भीड को तहस नहस कर सकती है तो भैंस अच्छी रहती थी और भारत में लोग लड़ाई में हाथियों का अभी इस्तेमाल करते थे वो भैंस का इस्तेमाल करता था इस संकेत का प्रयोग होता आया है बस यह दिखाने के लिए कि इनसान का जंगली पन पशु प्रकृति इनसान की पशु प्रकृति क्योंकि आप स्वर्ग से नहीं गिरे थे, जैसा कुछ लोग मानते हैं, आप विक्सित हुए हैं, वो गुण, जो अमीबा, केंच्वे, टिड़े, भैंस और हर तरह के जानवर, जो विकास की प्रक्रिया का हिस्सा थे, उनके गुणों के अंच अब भी आप में हैं। आप जानते हैं, वे अब भी आपके साथ हैं, तो ये सभी विवश करने वाले जुकाव हैं, आधुनिक नियूरोलोजी भी ये पैचानती है, कि आपके दिमाग का एक हिस्सा रेंगने वाले जानवरों का है, ये रेप्टीलियन दिमाग है, जो लगभग मुठी के आकार का है, तो विकास की प्रक्रिया और आधुनिक नियूरोलोजी ये पैचानती है, कि दिमाग का एक हिस्सा है, जो रेंगने वाले जानवरों जैसा है, मतलब ये विकास के उस चरण में है, जो स्वभाविक प्रकृती से चलता है और चीजें अल सेरेब्रिल कॉटेक्स का फूल विक्सत हुआ, अगर आप उसके माध्यम से काम करें, जो ऐसी घटना है, जो तब हुई, जब मनुष्य की रीड सीधी हुई, रीड सीधी होने के बाद बाहरी फूल विक्सत हुआ, यही है जो आपको इनसान बनाता है, यही है जो आपको स्रिष्टी की सर्विव्यापक्ता के विचार देता है, यही है जो आपको ये विचार देता है कि सब कुछ एक है, जो आपको वैग्यानिक बनने के काबिल बना लेकिन अगर आप उस पर फिर से जाएं, तो आप में बस खुद को जिन्दा रखने का स्वभाव होगा। तो ये सारी प्रक्रिया, इंसान की कोशिशें, शिक्षा द्वारा, आध्यात्न द्वारा, ध्यान के द्वारा यही है कि इससे दूर जाकर और बाहरी आयाम से काम करना, जो जादा नई घटना है। लेकिन ये आपको जीवन से अखंड तरीके से जुड़े होने का भाव देता है। अगर आप रेंगने वाले पशुवाले दिमाग से काम करेंगे, तो आप बस सीमाएं तै करते रहेंगे। तो जब भी आपको अपने आसपास के लोगों से समस्या हो, हमिशा सीमाएं तै करने की बात हो, ये मेरा है, ये आपका है, ये मेरी जगा है, वो आपकी है, मेरी हवा, आपकी हवा, जब ऐसा हो, तो आपको समझना चाहिए कि आप यहाँ आ आ गए हैं। अब आध्यात्मिक प्रक्रिया, योग आयाम, ये देखता है कि इसे कैसे, क्योंकि अगर आप अपने दिमाग के सिर्फ एक आयाम से काम करेंगे, तो ये कारगर होगा, पर काफी नहीं होगा, आप पूरे दिमाग का इस्तवाल नहीं कर रहे हैं। इसके प्रमान मौझूद हैं कि रेंगने वाले जानवर का दिमाग जादा पारदर्शी बनकर बाहरी दिमाग के साथ संपर्क बना सकता है। यहां प्रयोग और अध्ययन हैं जो ये बताते हैं कि ध्यान के कुछ अभ्यासों से रेप्टिलियन दिमाग जो हमेशा सीमाएं तै करता है, वो बाहरी दिमाग से संपर्क बनाना शुरू कर देता है और ये एक दिमाग के रूप में काम करते हैं। तो मैं नहीं जानता कि आपने आपको करना चाहिए, फूल खिलना चाहिए और इसलिए योग में आप देखेंगे सभी चुत्रों में, योगिक संस्कृती में फूल, फूल, छोटा फूल, छोटा फूल, छोटा फूल, बड़ा फूल, वो खिल गया। अगर वो खुल जाता है, तो अब इनसानी बुद्धी हर चीज़ को जोड़ने वाले तरीके से काम करती है, ना कि अलग करने वाले तरीके से, तब आप खुद को अलग नहीं करेंगे, आप दूसरों को खुद में शामिल करेंगे। टॉलिट प्रॉब्लम की वज़े से नहीं, बलकि वो एक सामराज्य स्थापित कर रहा है, पेशाप का सामराज्य। इनसान इससे अलग नहीं है वे यही चीज अलग तरीके से करते हैं ये मेरा है, वो मेरा है, वो मेरा है, वो मेरा है एक सामराज जिस थापित करना जब हो सके उसे बढ़ाना थोड़ा सा जब हो सके थोड़ा और बढ़ाना न हो सके तो दीवार बना लेना यह हमेशा होता रहता है तो यह चित्र या यह चिन्ह यह हैं कि उस जानवर को मार कर नीचे गिरा दिया गया है यही संकेत है महिशासुर और उसकी भैंस दोनों मर कर नीचे गिर गये हैं इसका मतलब आप बड़े फूल है संकेत यह भी है कि जब जब पुरुष प्रकृती अपने ही स्वभाव से जीती है तो यह अपनी मूल प्रवृत्ती में जीती है मतलब यह जब स्त्री प्रकृती आती है तभी यह थोड़ी सी खुलती है तो जब यह खुली तो पुरुष प्रक्रती या पशु स्वाभाव गिर गया उनके चर्णों में क्योंकि उससे वे प्रकट हुई तो देवी मंदिर में संकेत सिर्फ यही है कि वे पूरी शक्ती से उठ खड़ी हुई तो पशु प्रक्रती नीचे गिर गई